नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एक फिल्म के बारे में, नाम है Jo Tera Hai Woh Mera Hai और ये फिल्म सीधे OTT पे रिलीज हुई है, Jio Cinema पे आप इसको देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं राज त्रिवेदी। दोस्तों रिव्यू की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि Web Series और मूवीज़ के रिव्यू के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और इस फिल्म की कहानी है ग्रीड की कहानी, लालच की कहानी। और हम देखते हैं मितेश को, जो कि एक फैमिली मैन है, पत्नी है, दो बच्चे हैं और ठीक-ठाक इनका परिवार चल रहा होता है। लेकिन बहुत ही छोटेपन से, बचपन से इनकी निगाह एक बड़ी कोठी पे होती है और जब वो बड़े होते हैं, इनका धंधा कुछ जम जाता है, उसके बाद ये इस कोठी को हासिल करने के प्रयास में लग जाते हैं। और इस कोठी में एक बुज़ुर्ग रह रहे हैं जो कि अकेले ही रहते हैं। और अब मितेश इस तिकड़म में जुट जाता है कि किसी तरह से इस बुजुर्ग को वो पटाए और कुछ ऐसी चालाकी करे, कुछ ऐसा जाल बिछाए कि ये जो बंगला है ये इनके नाम हो जाए। और इसके बाद ही इस फिल्म में कुछ चीज़ें अलग-अलग होने लगती हैं, घटनाएं आगे बढ़ती हैं। तो दोस्तों इस फिल्म की जो कहानी है वो ठीक कहानी है, लेकिन कहिए कि एक सिंपलिस्टिक प्रेजेंटेशन या फिर एक कमज़ोर स्क्रीन प्ले के चक्कर में ये फिल्म कभी उतनी अच्छी नहीं बन पाई है जो कि आप एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए कि यहाँ जो मेन थीम है वो है ग्रीड का, लालच का। और यहाँ ये भी दिखाया गया है कि केवल पैसा कमाने के चक्कर में अगर कोई है या फिर वो जैसे तैसे जुगाड़ तिकड़म करके केवल केवल पैसे के पीछे भाग रहा है तो उसकी ज़िंदगी में न सुख है न शांति है। और ये बात इस कैरेक्टर को भी समझ में आती है, हालांकि तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। लेकिन मुझे लगता है दोस्तों कि ये फिल्म जो है वो अपनी थीम में भी थोड़ा सा कंफ्यूज है, क्योंकि यहाँ ये बताया गया है कि पैसा ही सब कुछ नहीं है। यहाँ जो फैमिली है, जो रिलेशन है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होते हैं। लेकिन यहाँ आप देखिए कि जो भी कैरेक्टर आपको दिखता है, चाहे एक सीन के लिए कोई पुलिस वाला आ रहा है या फिर कि एक कोई सिक्योरिटी गार्ड है, मतलब बाबा का आश्रम है वहाँ एक आदमी सिक्योरिटी में खड़ा है, या जितने भी लोगों को आप देखते हैं, यहाँ हर आदमी लालची है, हर आदमी पैसे के लिए कुछ भी कर रहा है। तो ये बात जो है कि रिलेशनशिप इम्पॉर्टेंट है, फैमिली इम्पॉर्टेंट है, जीवन में सुख शांति इम्पॉर्टेंट है, ये इतने तरीके से बैठ नहीं पा रही है। दूसरा कि यहाँ जो कैरेक्टर आपको देखते हैं कि मतलब ये जो है मितेश, इनकी पत्नी फैमिली वैल्यूज़ की हैं, उनको बच्चों की फ़िक्र है, लेकिन हम ये भी देखते हैं कि कभी वो अपने पति के तिकड़म में साथ भी दे रही है। तो जो एक अच्छी कहानी हो सकती थी वहाँ वो उतने पोटेंशियल, जो इसका पोटेंशियल था उसका पूरा यूज़ नहीं आपको दिखता है, क्योंकि यहाँ स्क्रीन प्ले जो है वो फ्लैट आपको दिखता है। कॉमेडी का एलिमेंट आप देखिए तो बहुत ज़्यादा कहीं ऐसा है नहीं कि आप बहुत ठहाके लगा के हंस सके या सटायर ऐसा आपको नहीं दिखता। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये एक एवरेज फिल्म ही रह जाती है। हालांकि यहाँ अदाकारी जो है वो अच्छी है, Paresh Rawal है यहाँ बुजुर्ग की भूमिका में, और मतलब उनके बारे में क्या कहने की ज़रूरत है, वो हैं ही शानदार कलाकार। Amit Sail आपको दिखते हैं, सोनाली कुलकर्णी है, या फिर फैज़ल मलिक भी एक दो सीन में आपको दिखते हैं। तो कलाकारों ने अपने हिस्से का काम तो ठीक किया है, लेकिन वही बात कि अगर राइटिंग में या डायरेक्शन में उतना दम ना हो तो फिर वो ही क्या कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ जो फिल्म है ये एक साफ़ सुथरी फिल्म है, दो घंटे की फिल्म है, लेकिन पता नहीं क्यों एक या दो दृश्यों में कुछ अब्यूजिव लैंग्वेज डाल दिया गया है। अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, अगर दो तीन जगह आप ये न डालते तो ये एक फैमिली फिल्म हो सकती थी। तो यहाँ भी वो फिसल जाती है क्योंकि दो जगह तीन जगह आपने गालियाँ डाल दी है। तो एक कहिए कि एवरेज फिल्म आप इसको कह सकते हैं। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है और कुछ लाइट एंटरटेनमेंट के मूड में है तो आप इसको देख लीजिए, नहीं भी देखेंगे तो कोई ऐसा कंटेंट आप मिस नहीं करने वाले हैं। और जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से केवल 2.5 की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।